नमस्कार, जेड न्यूज डिजिटल मीडिया से मैं Pankaj Kumar, daily news analysis D N A में आप सभी का स्वागत है। हाई कोर्ट या जिला न्यायालय से ले सकेंगे अग्रिम जमानत, जिसमें इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा हाई कोर्ट जाने के लिए सत्र न्यायालय में अर्जी खारिज होना जरूरी नहीं। दोनों को दंड प्रक्रिया संहिता की धारा चार सौ अड़तीस में बराबर का अधिकार। वाडा ने लगाया प्रतिबंध, ओलंपिक और फुटबॉल विश्व कप से रूस बाहर। सूबे में गठित होंगे दो सौ अठारह फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट। महिलाओं बच्चों के खिलाफ लैंगिक अपराधों पर लगेगा अंकुश। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक मामले में कहा कैसे दे सकते हैं प्रत्येक चरण में आरक्षण। वाराणसी समेत चौदह शहरों में सात सौ इलेक्ट्रिक बसों की मंजूरी। पूर्वांचल को बिहार से जोड़ेगा बलिया लिंक एक्सप्रेसवे। फिनलैंड की साना मारिन बनेंगी दुनिया के सबसे युवा पी एम। हिंदू महासभा ने supreme court में दाखिल की पुनर्विचार याचिका राम मंदिर मामले में। नागरिकता संशोधन बिल गर्म माहौल में लोकसभा में पास, समर्थन में तीन सौ ग्यारह मत व विरोध में अस्सी मत पड़े। बीजद, शिवसेना, वाई एस आर कांग्रेस ने दिया साथ। गृह मंत्री शाह ने कहा धार्मिक उत्पीड़न के शिकार सभी शरणार्थियों को दी जाएगी नागरिकता, घुसपैठिए बाहर होंगे। उपचुनाव के नतीजों ने येदियुरप्पा को दिलाया बहुमत, जिसमें भारतीय जनता पार्टी ने विधानसभा उपचुनाव में कुल पंद्रह में से बारह सीटें जीतकर न सिर्फ राज्य में अपनी सरकार बचा ली बल्कि कर्नाटक में पांव भी जमा लिए। यू एन डी पी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम का सोमवार को जारी रिपोर्ट से यह स्पष्ट हुआ कि दो हज़ार अठारह में भारत एक सौ तीसवें स्थान पर था और मानव विकास सूचकांक वैल्यू जीरो दशमलव छह चार सात थी, जबकि एक सौ नवासी देशों की इस सूची में भारत इस साल एक सौ उनतीसवें स्थान पर है, जिसमें अट्ठाईस फीसदी बहुआयामी गरीब भारत में है। भारत में प्रति व्यक्ति आय और जीवन प्रत्याशा भी बढ़ रही है। मौका परस्तों के लिए सबक है परिणाम। झारखंड में पी एम ने कर्नाटक के परिणामों पर कांग्रेस व सहयोगियों पर निशाना साधा। लोकसभा में विपक्ष ने नागरिकता विधेयक का किया जमकर विरोध। ऑस्ट्रेलिया के साथ विशेष सैन्य समझौते की तैयारी। जॉर्जी बनी मिस यूनिवर्स, जहां जॉर्जिया प्रांत के अटलांटा में नब्बे सुंदरियों को पछाड़ कर मिस यूनिवर्स दो हज़ार उन्नीस का खिताब जीतने वाली दक्षिण अफ्रीका की जॉर्जी वर्नी टुंजी को ताज पहनाती गत विजेता फिलीपींस की कैटरीना ग्रे। ऑस्ट्रेलिया के साथ विशेष सैन्य समझौते की तैयारी। कैलोरी घटाने की कोशिश में बढ़ सकता है ब्राउन फैट। दस प्रख्यात महिलाओं के नाम पर होगी पीठ, जिसमें महिलाओं के प्रति आदर जगाने के लिए किया जाएगा यह प्रयास। अफगानिस्तान से पचासी ट्रक और प्याज भारत पहुंचा। आई जी एस टी सेटलमेंट पर बने मंत्री समूह से सीतारमण बाहर। बिहार के उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी होंगे समूह के संयोजक। लघु बचत दरों में कटौती पर नजर। एम पी लोढ़ा सबसे अमीर रियल्टी कारोबारी। अमेठी की सियासत में डूबे तीन सौ छाछठ करोड़ रुपए। दिल्ली अग्निकांड में बयालीस सौ की हुई पहचान, जिसमें छत्तीस बिहार व यू पी के। एक राज्य एक खेल प्रणाली से आएगा ओलंपिक में पदक। लोकसभा में नागरिकता संशोधन विधेयक पर चर्चा। केंद्रीय गृह मंत्री ने विपक्ष के सारे आरोपों को खारिज किया, जिसमें पूर्वोत्तर के अधिकतर दलों का साथ मिला। आयुध कारखानों का निजीकरण नहीं। एस सी एस टी आरक्षण बढ़ाने वाला बिल संसद में पास। मुख्य आर्थिक सलाहकार के बी सुब्रमण्यम ने उद्योग मंडल फिक्की के सम्मेलन में कहा आर्थिक सुधारों का असर जल्द दिखेगा। एस बी आई समेत तीन बैंकों ने ब्याज दरों में की कटौती। अमेरिका में कश्मीरियों का पाक के खिलाफ प्रदर्शन। एशियाई विकास बैंक पाक को एक दशमलव तीन अरब डॉलर का कर्ज देगा। बॉलीवुड की नई फिल्म पानीपत का राजस्थान में विरोध हो रहा है, जिसमें गहलोत बोले पानीपत पर सेंसर बोर्ड हस्तक्षेप करे। तो आइए अब बात करते हैं दैनिक जागरण के संपादकीय पेज की। समस्या की जड़ में जाने से इनकार नाम से लेख छपा है, जिसके लेखक हैं प्रकाश सिंह जी, जो कि यू पी पुलिस एवं असम पुलिस के महानिदेशक रह चुके। लेखक का कहना है कि महिलाओं के खिलाफ बढ़ते अपराधों ने देश की अंतरात्मा को झकझोर दिया है। लगातार हो रही दुष्कर्म की घटनाओं से पूरा देश स्तब्ध है। अभी हाल ही में हैदराबाद और उन्नाव में हुई सामूहिक दुष्कर्म इसका ताजा उदाहरण है। अभी हैदराबाद में ही पुलिस काउंटर में भी मारे गए आरोपितों पर लोगों ने खुशी जाहिर की इत्यादि। त्रिपुरा में एक लड़की को उसके प्रेमी और उसकी मां ने मिलकर जला दिया। वहीं राजस्थान के टोंक जिले में एक छह साल की लड़की का दुष्कर्म के बाद हत्या कर दी गई। तो लोगों को वर्तमान क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में भरोसा उठ गया है। अन्य देशों में भी कुछ ऐसा वातावरण बन गया है। स्पेन में एक महिला के साथ हुए दुष्कर्म का वीडियो उसे दिखाकर उसकी प्रतिक्रिया ली गई। बाद में जैकलिन टी वी कंपनी जिसने शो दिखाया था को सभा में माफी भी मांगनी पड़ी। दक्षिण अमेरिका के चिली देश में महिलाओं के संगठन ला तेसिफ की ओर से बनाया गया वीडियो रेपिस्ट is you चर्चा में है। चिली की राजधानी सैंटियागो में करीब दस हजार महिलाओं ने काले कपड़े और लाल कार पहनकर इस गाने को गाया। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने हाल में महिला अपराध पर एक अध्ययन प्रकाशित किया जो ईस्टर्न मेडिटेरियन हेल्थ जर्नल में छपा है। इसमें कहा गया है कि विश्व भर में महिलाएं भले ही वह किसी भी वर्ग या समाज की हों, किसी न किसी प्रकार के हिंसा के शिकार होती रही हैं। इस अध्ययन के अनुसार भविष्य में भी स्त्रियों की सुरक्षा एक चिंता का विषय रहेगा। भारत में भी दुष्कर्म के मामले बढ़ना एक गंभीर चिंता का ही विषय है। नारी को इस देश में हमेशा सम्मान की दृष्टि से देखा गया है। दुर्भाग्य से हमारे मूल्य इधर इतना ह्रास हो गए कि नारी को बहुत से लोग अब केवल उपभोग की सामग्री समझने लगे हैं। निर्भया कांड के बाद भारत सरकार ने जस्टिस जे एस वर्मा की अध्यक्षता में एक कमेटी गठित की थी। इस कमेटी ने अपने रिपोर्ट में सुशासन की कमी होना बताया एवं अट्ठाईस पृष्ठों का एक पूरा अध्ययन पुलिस सुधार पर लिखा है। कमेटी ने राज्य सरकारों से आग्रह किया था कि वह पुलिस सुधार संबंधी supreme court के निर्देशों को तत्काल लागू करे। कमेटी ने यह भी कहा कि जब तक कि पुलिस में मूलभूत सुधार नहीं होंगे तब तक वह महिला सुरक्षा या अन्य समस्याओं से निपटने में पूरी तरह सक्षम नहीं हो। supreme court ने पुलिस सुधार को लेकर दो हज़ार छह में आदेश दिए। तेरह वर्ष बाद भी राज्य सरकारों का रवैया नकारात्मक रहा। कागज पर दिखाने के लिए तो उन्होंने बहुत से उन्होंने पालन किया, परंतु बारीकी से देखा जाए तो सारा अनुपालन फर्जी है। जमीन पर अभी भी कुछ नहीं बदला है। पुलिस की पुरानी लाचर व्यवस्था चली आ रही है। गृह मंत्रालय ने समय समय पर राज्य सरकारों को महिला सुरक्षा के बारे में निर्देश भेजे हैं, जिसमें उन्होंने विशेष तौर से यह सुझाव दिया कि सभी राज्य police C C T N S के investigation tracking system for sexual offences portal का प्रयोग करें, जिसमें यह सुनिश्चित हो सके कि महिला संबंधी अपराधों की विवेचना दो महीने में समाप्त। कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने भी सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीशों को एक पत्र लिखा है कि दुष्कर्म के मामलों की जांच दो माह में और सुनवाई अधिकतम छह माह में पूरा कर ली जाए। मंत्री महोदय के अनुसार देश में चल रहा सात सौ चार फास्ट ट्रैक कोर्ट के अतिरिक्त एक हज़ार तेईस और नए फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाने होंगे। महिलाओं के विरुद्ध अपराध के दो पहलू होते हैं, एक तो अपराध का होना, दूसरा अपराध होने के बाद प्रशासनिक लापरवाही या पुलिस लापरवाही। अपराध के बाद के घटनाक्रम पर विशेष तौर से चर्चा होती है, जैसे कि पुलिस ने रिपोर्ट लिखने में कोताही की, पीड़िता को एक थाने से दूसरे थाने में ले गए, पुलिस ने पीड़िता को संरक्षण नहीं दिया, आरोपियों को स्थानीय नेताओं से साठगांठ रही। ऐसी चर्चा के बीच न्याय प्रक्रिया वर्षों तक चलती रहती है और इसका ठिकाना नहीं रहता कि दंड कब मिलेगा। अपराध क्यों होते हैं इस पर गंभीरता से कोई सोचता तक नहीं है। जब तक हम समस्याओं की जड़ में नहीं जाएंगे तब तक यह सिलसिला इसी तरह चलता रहेगा। हमें मूल्य और संस्कार मुख्य रूप से दो स्तर पर मिलते हैं, पहला परिवार, दूसरा शिक्षण संस्थान। दोनों ही मूल्यों की शिक्षा देते हैं। सिर्फ नौकरी के लिए ही पढ़ाई कराई जा रही है, अच्छे नागरिक और देशभक्त के लिए नहीं। व्यावसायिक दृष्टिकोण से सारा वातावरण व्यस्त है और आगे बढ़े तो हम देखते हैं कि राजनीति में आपराधिक पृष्ठभूमि के लोगों की भागीदारी बढ़ती जा रही है। इंटरनेट पर भी अश्लील सामग्री उपलब्ध है, जिससे लोग अश्लील वस्तुओं पर ज्यादा समय खर्च कर रहे हैं और महिलाओं के खिलाफ अपराध बढ़ रहे हैं। तो आइए अब बात करते हैं हिंदुस्तान के संपादकीय पेज की। उबे हुए लोगों का स्पष्ट जनादेश नाम से लेख छपा है, जिसके लेखक हैं एस श्रीनिवासन, जो कि वरिष्ठ पत्रकार हैं। लेखक कहना चाहते हैं कि भाजपा ने कर्नाटक उपचुनाव में एक तरफा जीत दर्ज करते हुए विपक्ष से लगातार सीटें छीन ली है। इन चुनाव परिणामों ने मुख्यमंत्री येदियुरप्पा को शेष बचे कार्यकाल के लिए शासन का स्पष्ट बहुमत दे दिया। उन्हें अब न तो बसपा के इकलौते विधायक के समर्थन की जरूरत होगी और न ही एकमात्र निर्दलीय विधायक। वह पिता पुत्र एच डी देवगौड़ा और कुमार स्वामी की जोड़ी की चिरौरी करने की मजबूरी से भी बच गए, जो एक बार फिर त्रिशंकु विधानसभा में किंग मेकर बनने का सपना सजो रहे थे। इन उपचुनाव में येदियुरप्पा के लिए यह गुंजाइश बना दी है कि वह पूरे आत्मविश्वास के साथ अपनी पार्टी के आला कमान से बात कर सके। जुलाई के बहुमत परीक्षण में एक अस्थिर सी जीत हासिल करने के बाद अपने मंत्रिमंडल के गठन के लिए उन्हें हफ्तों का अपमानजनक इंतजार करना पड़ा था। खबरों के मुताबिक येदियुरप्पा को तब भाजपा अध्यक्ष अमित शाह से मुलाकात का वक्त नहीं मिला था और उन्हें दिल्ली से खाली हाथ लौटना पड़ा। तो सवाल यह हो गया कि जिस मुख्यमंत्री को अपनी पार्टी के शीर्ष नेताओं का पूर्ण समर्थन नहीं था, तो उन्होंने इतना बड़ा कमाल कैसे कर दिया। कर्नाटक की चुनावी राजनीति की कहानी पिछले उन्नीस माह से कई पीड़ादायक मोड़ से गुजरी और एक तरफ से यह किसी थ्रिलर को मात दे रही थी। दिलचस्प तरीके से कांग्रेस के पंद्रह और जनता दल एस के दो विधायकों ने अपनी अपनी पार्टी से बगावत की। मुख्यमंत्री कुमार स्वामी को विश्वास मत हासिल करने के लिए बाध्य होना पड़ा। उसके बाद के सत्रह विधायकों को विधानसभा अध्यक्ष ने अयोग्य करार दिया, जिसके कारण सदन की संख्या एक सौ आठ रह गई और एक सौ छह सदस्यों के समर्थन के लिए येदियुरप्पा ने जुलाई में एक बार फिर सरकार बनाने का दावा पेश किया और विश्वास मत हासिल कर। और अयोग्य करार दिए गए विधायकों ने स्पीकर के फैसले को supreme court में चुनौती दी। इस पर सुनवाई करते हुए अदालत ने स्पीकर पर दल बदल कानून के तहत उन्हें तत्काल अयोग्य करार दिए जाने के निर्णय को सही ठहराया, मगर विधानसभा की पूरी अवधि तक के लिए उनकी अयोग्यता का समर्थन न करते हुए उन्हें दोबारा उपचुनाव लड़ने की इजाजत दे दी और जनता ने इन्हें चुनकर इस पूरी प्रक्रिया का नैतिक समर्थन दे डाला। और फिर से चुनावी प्रचार में कमी होने से कांग्रेस और जनता दल मतदाताओं को आश्वस्त करने में नाकाम रहे और कर्नाटक और महाराष्ट्र दोनों जगहों पर ये कारगर साबित नहीं हुए। कई ऐसे मुद्दे हैं जो मतदाताओं के सामने थे और उन्होंने वोट डालते हुए उस पर गौर किया। साल दो हज़ार अठारह के विधानसभा चुनाव में भाजपा जहां हार गई, वहीं उम्मीदवार सिर्फ पार्टी बदलकर जीत गए। और इसी बीच कांग्रेस पार्टी के डी शिवा कुमार के खिलाफ आयकर विभाग और ई डी से छापे पड़ने के कारण वे चुनाव में निष्क्रिय भी हो गए और पूरा माहौल भगवा पार्टी के पक्ष में बन गया। जहां तक उपचुनाव के परिणामों का सवाल है तो इसकी सरल व्याख्या यही होगी कि राज्य में जारी लगातार गतिरोध से उब चुके मतदाताओं ने अंततः भाजपा को सत्ता के लिए चुन लिया। भाजपा ने मई दो हज़ार अठारह में येदियुरप्पा को मुख्यमंत्री उम्मीदवार के तौर पर आगे करके विधानसभा चुनाव लड़ा था। दो सौ चौबीस सदस्यीय विधानसभा में पार्टी एंग्लो इंडियन सदस्य के साथ सिर्फ एक सौ चार सीटें जीत सकी, बहुमत से आठ कम। लेकिन इसके बावजूद येदियुरप्पा ने सरकार बनाने का दावा पेश किया और शपथ ग्रहण के अड़तालीस घंटों के भीतर उन्हें इस्तीफा देना पड़ा, क्योंकि उनके पास संख्या बल नहीं था और वह विश्वास मत का सामना करने की स्थिति में नहीं थे। सिद्धरमैया के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी ने अठहत्तर सीटें जीती थी, जबकि देवगौड़ा के जनता दल एस के सैंतीस विधायक चुनकर आए। भाजपा को बाहर रखने के लिए कांग्रेस ने जनता दल एस के साथ मिलकर दाव खेला और कुमार स्वामी की सरकार वजूद में आ गई। तब उदारपंथियों और सेकुलर पार्टियों ने सोचा था कि इस विपक्षी एकता को नए फार्मूले के रूप में केंद्रीय स्तर पर भी लागू किया जाएगा, लेकिन दो हज़ार उन्नीस के संसदीय चुनाव में पी एम मोदी ने उसे उलट दिया। कि कर्नाटक में पूंछ को सिरे से बांधने का काम शुरू हुआ था, इसलिए कुमार स्वामी सरकार अधिक दिनों तक टिक न सकी। कांग्रेस और जनता दल के अंतर्विरोध जल्द ही उभर कर सामने आ गए और देवगौड़ा और सिद्धरमैया की वर्षों पुरानी प्रतिस्पर्धा को देखते हुए इसे एक स्वाभाविक नतीजे के रूप में देखा गया। इसी बीच खबरों के मुताबिक भाजपा ने ऑपरेशन कमल दो पॉइंट जीरो शुरू कर दिया था, जिससे दूसरे पार्टियों के विधायकों का समर्थन हासिल। इसी बीच खबरों के मुताबिक भाजपा ने ऑपरेशन कमल दो पॉइंट जीरो शुरू कर दिया था, जिससे दूसरी पार्टियों के विधायकों का समर्थन हासिल होने लगा। डेली न्यूज एनालिसिस में बस आज इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।